नमस्कार दोस्तों अभी आप देख रहे हैं दैनिक लाइब निश्टन डिपोर्ड आईए नज़र डालते हैं आज की बड़ी ख़बर पी द्वारा निश्चय समवाद को सुनने के लिए वैशाली विधानसभा में सभी कार्यकरताओं के साथ साथ आमजन भी काफी उतसाहिद देखे गए इस वर्चुल रैली के आयोजन को पब्लिक तक पहुंचाने के लिए एक शेत्र के युवा नेता एवं वैशाली विधानसभ क्षेत्र के अंतरगत लोगों को मुख्यमंत्री के निश्चय समवाद देखने एवं सुनने के लिए वियवस्था की गई थी इस वर्चुल रैली के आयोजन के दौरान श्री चंदु पटेल अपने पैत्रिक गाउन अगवा में उपस्थित रहे जहां कार्यकरम के बाद पुने वैशाली विधानसभाक शेत्र में कुल 41 पंचायत है जिसमें मेरे द्वारा लगभग 45 सेकंड ज्यादा सामुवी केंडर बनाए गए हैं जहां लोग बैटकर इस निश्चय समवाद कार्यकरम को सुन सकते हैं देख सकते हैं जिस दौरान उन्हें सरकार द्वारा कि देगए कार्यकी जानकारी मिली है आगे की बात खुद विधानसभाक शेत्र के भावी उमीदवार श्री सिध्धार्ट पटेल और चुनु पटेल जी से सुनते हैं समाज में लोगों का कहना है कि किसी भी सुभकार के सुडू या लास्ट में बारिश का होना अच्छा माना जाता है तो इस पे हम आपकी परतिक्रिया जानना चाहते हैं अपने ठीक कहां पूर्वी शुबकार जब होता है उसमें अगर थोड़ी बारिश हो जाती है तो बुजरूगों का कहना है कि यह सुब संकेत है आने वाला समय अच्छा होगा चंटा दरीव के यह आप युबा के अच्छे नेता अभी युबाओं में पहचान अच्छा बना है युबा नेता होते हुए भी समाज में बाड के बिविश्का में एक अच्छा योगदान आपके द्वारा दिया गया तो यह हम चाहते हैं कि आप यहां के युबाओं में कुछ संबाद द देखी अभी कुरोना का प्रिडेंट चल रहा है और उसी करम में वैशाली विधान सवाक के एक तालिस पंचायतों में से 17-18 पंचायतों में बाड आ गया और लोग पहले से ही तरस थे बाड के पानी से और भी परिशान हो गया सरकार द्वारा उन सभी पंचायतों में नाओं की बेवस्था की गई जहां पर लोग लोगों को दिक्कत हो रही थी आने जाने की उसके अलावे जो विस्तापित हो गया जो अस्थानिये लोग उनके लिए सामोही किचन की सुरुवात की गई गाओं समाज के लोग जो जिन अपनी तरफ से हर संभग प्रयास किया कि कोई भी वेक्ति छूटना जाए उसको जो सरकारी साहता है उन तक पहुंच जाए ये मैं कहना था कि यहां के यूवा वर्ग जो आज के डेट के सबसे बड़े भोट बैंक है यूवा वर्ग उनके लिए क्या कुछ अप कहना चाहे कि यूवा वाहों की भागेदारी को 1 मेरे साथ काफी हज्च जादा आ और उनकी उमीद भी मुझसे बहुत जादा क्यूकि मैं उनके हर समस्याओं में अपने आपको खुध से जोड़कि ही उनके लिए कुछ करता हूँ और प्रयास करता हूँ कि उनकी जो भी समस्या है मैं अपने या सरकारी अस्तर पर अपने जिला के पदारी कारियों से उसको सॉल्ट करवा दूँ सर ये थोड़ा सा आज के वर्चुल रैली के बारे में आप कहां तक इसमें आयें सामने होके इसमें थोड़ा सा आपका भी विचार चाहिए था युवाओं में और खास कर ग्रामीन चेत्रों में इस वर्चुल रैली को लेके काफी उतसुपता थी लोग काफी उतसाही थे कि अपने प्रिये मुखमंतर जी को सुनेंगे हम लोगों ने भी व्यवस्था की थी कि जिनके पास मोबाइल वह एंड्रोइड मोबाइल हो तो वह तो अपना देख लेंगे ऑनलाइन जुड़ी आएंगे जिनके पास मोबाइल नहीं है उनके यह हम लोगों ने ब्यवस्था की कि वैशाली विदान सवा में लगभर 41 पंचायत हैं मैंने 42-43 जगों पे हर एक पंचायत में कुछ पंचायतों में तो दो तीन तीन जगह भी हुए और एक दो तीन पंचायत ऐसे हैं जहां बाढ़ के वज़़ा से या किनी कारणों से नहीं हो सका तो हम लोगों ने वेवस्था की कि एक जगह पे ही कोई सामुहिक जगह हो जहां गाओं के सभी लोग जुड़िया है सामियाना लगा के पचास सो कुर्सी रखे और जहां पर एंडुराइड मोबाइल हो उसको हम लोग स्पीकर से जोड़के और जहां लैप् विकारी मिल रही है काफी संख्या में लोग इसमें सामील हुए और मुक्वंत्री के भासन को सुनके उसके लाब उठाएं